दोस्तों, आप सभी के फ़ोन में एक एप्लीकेशन है और उस एप्लीकेशन में चार हिडन सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा। किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हो, सस्ता महंगा जो भी फ़ोन हो, सभी फ़ोन में ये गूगल फोल्डर रहता है। गूगल फोल्डर में देखिए photos यानी google photos। आज इस वीडियो में google photos में चार हिडन सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा। इंपॉर्टेंट यूजफुल ट्रिक्स हैं, उन ट्रिक के बारे में ज़रूर से आपको पता होना ही चाहिए। google photos एप्लीकेशन का यूज़ किया है आप सभी को ज़रूर से पता ही होगा, जिनको पता नहीं है उनको बता दूं, आपके फ़ोन के gallery में जो भी photo वीडियो हैं उनका बैकअप google photos एप्लीकेशन में बनता है। और एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आप पता कर सकते हो आपके gallery में जो भी photo वीडियो हैं वो कहीं हैक तो नहीं है, क्योंकि google photos से आपके फ़ोन के gallery में जो भी photo वीडियो हैं वो हैक हो सकता है। कोई भी आपके फ़ोन में जो भी photo वीडियो है उन्हें अपने फ़ोन में देख सकता है। तो आप कैसे पता करोगे gallery में जो भी photo वीडियो है वो हैक है या फिर नहीं, और कैसे हैक होने से बचा सकती हो photo वीडियो को। कुछ ऐसे ही ट्रिक बताऊंगा google photos में, चार हिडन सीक्रेट ट्रिक। अगर आप उन ट्रिक्स के बारे में जानना चाहते हो तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए और ये वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ, सभी के साथ ज़रूर से व्हाट्सअप, फेसबुक, Instagram जहाँ पर भी हो सके शेयर करना, ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, उन्हें भी कुछ नया सीखने को मिले। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सत्या, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल technical Firstpost पे। चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए छोटा सा बेल आइकॉन है, बेल आइकन दबा के ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि सबसे पहले वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और उस वीडियो को सबसे पहले देख सको। वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए google photos, ये छोटा सा कमेंट लिख कर ज़रूर से सेंड कर देना। दोस्तों, आज इस वीडियो में google photos में चार हिडन सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा और आखिर में एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसमें आपको ये जानने को मिलेगा कैसे फ़ोन के gallery से photo वीडियो हैक होता है और किस तरीके से gallery से photo वीडियो हैक होने से रोक सकती हो। उन ट्रिक्स के बारे में बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा फेसबुक अकाउंट लिंक है, ज़रूर से मुझे फेसबुक में फॉलो कर लेना। फेसबुक में बहुत सारे tips & tricks शेयर करता हूँ। पहला ट्रिक, फ़ोन में देखिए गूगल फोल्डर होगा, गूगल फोल्डर ओपन कीजिए। गूगल फोल्डर में देखिए map, drive, Y T music, Gmail और यहाँ पर देखिए photos यानी google photos, google photos open कीजिए और आपके फ़ोन के gallery में जो भी photo वीडियो है, चाहे वो व्हाट्सएप से हो या फिर Instagram, फेसबुक, किसी भी एप्लीकेशन से photo वीडियो अगर आपके फ़ोन के gallery में आते हैं, उनका सारा बैकअप google photos में बनता रहता है। पहला ट्रिक, ये प्रोफाइल photo आइकन पे क्लिक कीजिए, नीचे देखिए ऑप्शन है photo settings, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है बैकअप एंड सिंक, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर नीचे देखिए ऑप्शन है upload size, upload size select करना है और यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन है, original quality, storage saver, express और यहाँ से एक्सप्रेस सिलेक्ट कीजिए और नीचे देखिए ऑप्शन है सिलेक्ट, सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। और ये सेटिंग करने के बाद आपके gallery में जो भी photo वीडियो है वो कॉम्प्रेस हो जाएगा और तीन एम बी में ये कॉम्प्रेस होकर google photos में बैकअप बन जाएगा। देखिए आपका बैकअप भी बन जाएगा और इंटरनेट डेटा बहुत सेव होगा क्योंकि यहाँ पर photo वीडियो कॉम्प्रेस हो जाएगा थ्री एम बी में और google photos में उनका बैकअप बन जाएगा और इंटरनेट डेटा सेव होगा और यहाँ पर क्वालिटी भी ख़राब नहीं होगा। तो पहले ट्रिक में आप इंटरनेट सेव कर सकते हो। तो ये था पहला ट्रिक। अभी बढ़ते हैं सेकेंड ट्रिक और ये बहुत इंपॉर्टेंट यूजफुल ट्रिक है। google photos ओपन कीजिए। google photos ओपन करने के बाद ये प्रोफाइल photo आइकन पे क्लिक कीजिए। नीचे देखिए ऑप्शन है photos settings, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर बैकअप एंड सिंक इसी सेटिंग में आना है और यहाँ पर नीचे देखिए ऑप्शन है मोबाइल डेटा यूजेस, ये सेटिंग सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए डेली लिमिट फॉर बैकअप। दोस्तों बहुत सोचते हो कई बार इंटरनेट डेटा इतना जल्दी ख़त्म कैसे हो गया जबकि आपने इंटरनेट यूज़ नहीं किया होता है। देखिए मान लीजिए व्हाट्सएप से आपके पास कोई पचास एम बी का वीडियो आया, ठीक है, वीडियो आया और आपने उस वीडियो को डाउनलोड किया, पचास एम बी डाउनलोड हुआ, फिर पचास एम बी यहाँ पर google photos में उनका बैकअप बनेगा, उसका बैकअप बनेगा, तो टोटल यहाँ पर सौ एम बी यहाँ पर आपका खर्च होगा। व्हाट्सएप के अंदर बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं और ग्रुप्स में बहुत सारे photo वीडियो रेगुलर आते रहते हैं और बहुत सारा डाउनलोड होकर gallery में आता है, फिर gallery से photos में बैकअप बनता है। मान लीजिए आपने एक जीबी का कोई मूवी डाउनलोड किया है, एक जीबी डाउनलोड किए और एक जीबी यहाँ पर उसका बैकअप बन जाएगा, जिससे यहाँ पर दो जीबी आपका यहाँ पर इंटरनेट डेटा खत्म हो जाएगा। तो यहाँ से आपको देखिए बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, नो डेटा पाँच एम बी, दस एम बी, तीस एम बी, अनलिमिटेड, और आपका यहाँ पर अनलिमिटेड पे सेट होगा। और यहाँ से इसे आपको तीस एम बी सेलेक्ट करना है ताकि ये हर दिन तीस एम बी ही डेटा यूज़ कर सके, उससे ज़्यादा डेटा यूज़ ना कर सके। फिर यहाँ पर देखिए बैकअप वीडियोस ओवर डेटा, ये ऑप्शन आपको यहाँ से ऑफ करना है। तीस एम बी सिलेक्ट कीजिए, ये सेटिंग ऑफ कर दीजिए। ये करने के बाद देखिए आपका जो भी photo वीडियो है उसका बैकअप भी बन जाएगा और आपके फ़ोन में इंटरनेट डेटा भी नहीं ख़त्म होगा, नहीं यूज़ होगा। तो इस तरीके से सेकेंड ट्रिक में आप इंटरनेट सेव कर सकते हो, पहले ट्रिक में भी सेव कर सकते हो, सेकेंड ट्रिक में भी इंटरनेट डेटा को सेव कर पाओगे। तो ये था सेकेंड ट्रिक। अभी बढ़ते हैं नंबर तीन ट्रिक। दोस्तों आप जो भी photo वीडियो डाउनलोड करते हो या फिर व्हाट्सएप से photo वीडियो आते हैं या फिर फ़ोन के कैमरे से जो भी photo वीडियो क्लिक करते हो, वो सारा photo वीडियो आपके फ़ोन के gallery में आते हैं। ऐसे में अगर gallery से कोई photo वीडियो डिलीट हो जाता है, जैसे यहाँ पर देखिए, अगर मैं यहाँ से देखिए एक photo डिलीट करता हूँ, देखिए यहाँ से डिलीट किया photo, यहाँ पर देखिए डिलीट हो चुका है। अगर आप फ़ोन में यहाँ पर देखोगे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा रिसाइकल बिन। अगर यहाँ पर रिसाइकल बिन या फिर रिसेंट के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ से आप ये photo वीडियो फिर से रिस्टोर कर सकते हो। देखिए रिकवर हो गया, फिर से यहाँ पर देखिए gallery में वापस से आ जाएगा, देख सकते हो यहाँ पर वापस से आ चुका है। लेकिन अगर आप रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर लेते हो उसे रिकवर नहीं कर सकते।
ठीक उसी तरीके से मान लीजिए आपने gallery से कोई photo वीडियो डिलीट कर दिया है और यहाँ पर google photos में उसका बैकअप बनेगा। जो भी आप डिलीट करते हो या फिर डिलीट नहीं भी करते हो gallery से उसका सारा बैकअप google photos में बन जाता है। जैसे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ से ये photo मैंने देखिए सिलेक्ट किया और यहाँ से मैं डिलीट करता हूँ। देखिए यहाँ से और एक photo सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ये photo सिलेक्ट किया और ये photo देखिए मैंने सिलेक्ट किया और यहाँ पर देखिए मैंने इसे डिलीट कर दिया है और यहाँ पर देखिए photo डिलीट हो चुका है। देखिए photo डिलीट हो चुका है। अगर गलती से google photos से भी डिलीट हो जाए उससे आप रिकवर कर पाओगे, लेकिन कैसे? यहाँ पर देखिए ऑप्शन है लाइब्रेरी, लाइब्रेरी सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है ट्रस्ट, ट्रस्ट ये आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जो मैंने यहाँ पर देखिए photo वीडियो डिलीट किया है उसे आप यहाँ से रिकवर कर सकते हो। बस आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। नीचे देखिए ऑप्शन है रिस्टोर, रिस्टोर के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे ये फिर से वापस से google photos में आ जाएगा। लेकिन याद रखिए यहाँ पर ये साठ दिन तक यहाँ पर ये स्टोर होकर रहेगा। साठ दिन पर अगर बाद अगर आप ये रिस्टोर करना चाहोगे ये रिस्टोर नहीं कर पाओगे, परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर जैसे आप रिस्टोर के ऊपर क्लिक करोगे देखिए फिर से ये photos में आ चुका है। देखिए photos फिर से वापस आ चुका है। तो इस तरीके से अगर गलती से gallery से photo वीडियो डिलीट भी हो जाता है, फिर photos से भी डिलीट हो जाता है, ये एप्लीकेशन से यहाँ से रिकवर कर पाओगे। तो ये था नंबर तीन ट्रिक। अभी बढ़ते हैं नंबर चार ट्रिक, जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतजार था। आपके gallery में जो भी photo वीडियो हैं वो हैक हो सकता है, कोई इजीली आपके फ़ोन से photo वीडियो को अपने फ़ोन में देख पाएगा। और कैसे हैक होता है और कैसे हैक होने से बच सकते हो ये जानिए। देखिए google photos ओपन करना है। google photos एप्लीकेशन ओपन करने के बाद नीचे देखिए ऑप्शन है शेयरिंग, नीचे देखिए ऑप्शन है शेयरिंग, शेयरिंग सिलेक्ट करना है। शेयरिंग सिलेक्ट करने के बाद ऊपर देखिए ऑप्शन है share with partner, share with partner यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जैसे अब यहाँ पर क्लिक करोगे, पार्टनर मतलब क्या है, जो आपके पार्टनर है जिनके ऊपर आप ट्रस्ट करते हो, जिसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा बिलीव करते हो, वो आपके पार्टनर हैं। यहाँ पर देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर कोई भी गेट स्टार्टेड, अगर आपके फ़ोन में google photos एप्लीकेशन ओपन करके गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करके यहाँ से वो अगर अपना ईमेल आईडी ऐड कर लेता है, ईमेल आईडी ऐड करने के बाद वो यहाँ पर एक रिक्वेस्ट सेंड करेगा अपने फ़ोन पर। जैसे वो आपके फ़ोन से आप एक्सेप्ट करते हो वो खुद ही एक्सेप्ट कर लेगा। जैसे एक्सेप्ट कर लेगा आपके फ़ोन में जो भी photo वीडियो है उससे दिखाई देगा अपने फ़ोन में, क्योंकि गूगल gallery में जो भी photo वीडियो होते हैं वो google photos में भी सिंक होता है, वो कनेक्टेड होते हैं और वो सारा photo वीडियो उसके gallery में चला जाएगा। वो अपने फ़ोन में वो आपके सारे photo वीडियो को देख पाएगा। तो ज़रूर से आपको यहाँ पर आकर चेक करना है गेट स्टार्टेड ये वाला इंटरफेस आ रहा है या फिर नहीं। अगर यहाँ पर गेट स्टार्टेड ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहा है तो सब कुछ सही है। अगर यहाँ पर कोई ईमेल आईडी दिखा रहा है, यहाँ पर रिमूव करने के लिए ऑप्शन आपको मिलेगा, अगर कोई ईमेल आईडी यहाँ पर शो कर रहा है और वो ईमेल आईडी के बारे में आपको कुछ आइडिया नहीं है किसका ईमेल आईडी है, तुरंत आपको उस ईमेल आईडी में बाजू में आपको रिमूव का ऑप्शन मिलेगा, रिमूव कर देना है, फिर आपका photo वीडियो सिक्योर हो जाएगा। जिसके ऊपर ट्रस्ट करती हो उसके साथ यहाँ पर गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करके उसका ईमेल आईडी ऐड करके उससे आप अपना photo वीडियो दिखा सकती हो, अपने पार्टनर को दिखा सकती हो। तो ये चार हिडन सीक्रेट ट्रिक थे जिससे photo वीडियो हैक होने से बच सकते हो। हैक कैसे होता है ये भी आपको पता चला, हैक होने से भी बच सकती हो। तो बहुत इंपॉर्टेंट यूजफुल ट्रिक था। मुझे उम्मीद है ज़रूर से आपको वीडियो पसंद आया होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।